दोस्तों, अगर आपको हमारे चैनल से जुड़ना है तो नीचे रेड कलर का आपको सब्सक्राइब दिख रहा होगा, इस पर आप लोगों को दबाना है। उसके बाद बेल आएगी, बेल पर भी दबाना है, फिर तीन ऑप्शन दिखेंगे, ऑल वाले ऑप्शन पर दबा लेना है। बस आप चैनल से आप जुड़ गए हैं, अब हर जानकारी आपके पास हमारी।
नमस्कार दोस्तों, all India anganwadi news channel की आज सुबह की सच्ची खबरों में आप सबका स्वागत है। तमाम बड़ी खबरें आपको इस वीडियो में मिलेंगी, फटाफट वीडियो को लाइक करिए। एक बड़ी खुशखबरी तो आप लोगों को यह बता दें कि जो मुद्दा था काफी जो है चर्चित था कि क्या आंगनबाड़ी बहनों के साथ ही साथ मिनी बहनों को भी ट्रेनिंग मिलेगा। तो जी हां दोस्तों, मिनी बहनों को भी प्री प्राइमरी नर्सरी टीचर का ट्रेनिंग मिलेगा। ये देखिए लिखा हुआ है सभी मिनी और फ्रेश का ट्रेनिंग हो रहा है। फ्रेश का मतलब आपकी सेविका बहनें और सभी मिनी बहनें, सबका ट्रेनिंग हो रहा है। लिखा है भैया जी हमारे यहां कोई नहीं छूटा है, मैं मिनी आंगनबाड़ी हूं पर ट्रेनर की ड्यूटी में हमारा ड्यूटी भी लगा है। यानी मास्टर ट्रेनर के रूप में जो ब्लॉकों से बहनें इकट्ठा की गई हैं, चार लोगों का जो एक ब्लॉक लेवल पर एक ट्रेनिंग की कराया गया है, उसमें इन बहन को मास्टर ट्रेनर के रूप में बनाया गया और ये बहन मिनी आंगनबाड़ी बहन है और फिर भी इनको ट्रेनर के रूप में बनाया गया है। तो आप लोग अब ये मत सोचना कि मिनी बहनों को ट्रेनिंग नहीं दी जाएगी, मिनी बहनों को भी ट्रेनिंग दी जाएगी। फिलहाल इन्होंने अपना नाम लिख करके नहीं भेजा है, बाद में इन्होंने नाम भेजा है, तब तक ये इनका वीडियो और इनके जो मैसेज है वो लगा दिए गए। लेकिन बहन को बहुत बहुत धन्यवाद। इसके आगे आपको बताते हैं, ये देख लीजिएगा बस्ती के दुबौलिया वगैरह से ये आंगनबाड़ी बहनें हैं। प्रशिक्षण चल रहा है आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को प्राथमिक शिक्षा विभाग द्वारा यह प्रशिक्षण दिया जा रहा है। इसमें देख लीजिएगा आंगनबाड़ी कार्यकर्ती का नाम लिखा हुआ है। अब इसमें भी वो नहीं किया गया कि मतलब ये आंगनबाड़ी है या मिनी है, लेकिन नाम सबके दे दिए गए हैं। हो सकता है मिनी बहनें ज्यादा नहीं है तो वो अपना वीडियो भी नहीं देखती हैं, तो ऐसे में कमेंट बॉक्स में ना लिख पाए कि हम मिनी है और हमें भी जो है ट्रेनिंग दिया जा रहा है, लेकिन धीरे धीरे आपको पता चल जाएगा। ये यहां पर जब सभी जो ग्राम पंचायतें हैं उनके वहां की वहां की जितनी भी आंगनबाड़ी बहनें हैं उन सबके नाम लिखे हैं, नंबर लिखे हैं, ये सब आप देख लीजिएगा। ये टोटल आपके दिखाई दे रहे हैं। और जनपद का नाम मैं फिर बोल रहा हूं, बस्ती जो है जिले के दुबौलिया वगैरह परियोजना से ये पूरी बहनों की लिस्ट मेरे पास आ चुकी है। नाम में अगर यहां पर पढ़ेंगे तो फिर से मैं आपको बता दूं काफी टाइम लगेगा, तो हम नाम नहीं पढ़ रहे हैं, लेकिन आपको एक झलक दिखा दे रहा हूं। ये देख लीजिएगा टोटल कितने नाम है, टोटल आपके 109 नाम है। अब यहां पर आप देख सकते हो दुबौलिया बस्ती जिले का एक ब्लॉक है, वहीं से ये 109 आंगनबाड़ी बहनें और इनमें मिनी बहनें भी शामिल हैं। इन सबको प्री प्राइमरी नर्सरी टीचर की ट्रेनिंग दी जा रही है। तो अब कोई भी आंगनबाड़ी बहन हो या कोई भी मिनी बहन हो, अब ये मत समझना कि मिनी बहनें ये कहें कि हमें मिलेगा कि नहीं मिलेगा। इस वीडियो में आपको बता दिया गया। अभी भी अगर आप वीडियो ना देख पाए तो फिर हमारी गलती नहीं है। साथ ही साथ आप सब बहन भाई भी थोड़ी मदद करना, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना ताकि सभी बहनों तक यह पहुंच जाए और यह भी पता चल जाए।
साथ ही दोस्तों आप लोग देख सकते हो एक और बड़ी खबर आप लोगों के लिए हम लेकर के आ चुके हैं। ये है सहायक अध्यापक के तबादला सूची दोस्तों आज या कल में जारी कर दी जाएगी। एक बड़ी खबर आ रही है, लखनऊ से निकल के आ रही है। तो उत्तर प्रदेश में बता दूं कि जो भी सहायक अध्यापक हैं यानी टीचर हैं, उन सबका तबादला यानी ट्रांसफर वगैरह इधर उधर हो जाएगा, बदली हो जाएगी। आप लोग अगर राह देख रहे हैं आप परिवार में कोई ना कोई, तो आप उसके लिए ये कर सकते हैं। लेकिन आंगनबाड़ी बहनों आप सबके लिए तबादले को लेकर के ये जानकारी नहीं है। तो अभी फिलहाल बता दूं तीस दिसंबर को इसके लिए सूची जारी अभी फिलहाल नहीं हुई थी, लेकिन आज इकतीस तारीख है, शायद हो जाए। पचहत्तरों जिलों में चौवन हजार से अधिक शिक्षकों की सूची होने के कारण जो है यहां पर एनआईसी को अधिक समय लग रहा है, ऐसे चीजें जो है बताई जा रही है। फिलहाल जो भी होगा देखा जाएगा। अभी आप लोगों को बता दें कि यहां पर आगे चलते हैं और बताते हैं। ये रहा आपका उत्तर प्रदेश लखनऊ से जारी एक और आदेश, सत्रह दिसंबर को निकला है। आंगनबाड़ी सेविका के संचालन हेतु एक गाइडेंस के लिए नोट निकला है। इसमें आपको बता दें वही आपका केंद्र संचालन को लेकर के दिशा निर्देश जो पूर्व में दिए गए हैं उन्हीं का पालन करना है। और पूर्व में दिए गए निर्देशों को हमने बहुत ही अच्छे तरीके से पूरा एक वीडियो भी आप लोगों को बना करके दे दिया था ऑल इंडिया पर। जिन्होंने उसको देखा है उन सबको पता है कि जो इस समय केंद्र खोले जा रहे हैं तो उसमें क्या-क्या चीजों का जो है आप लोगों को ध्यान रखना है। इसके आगे बात करते हैं, एक और मैसेज आया है। ये बहन है शाहीन बेगम, गांव वगैरह बिलहरी, जिला बदायूं से हैं। उन्होंने एक ये जानकारी भेजी है कि जनवरी दो हज़ार इक्कीस के द्वितीय रविवार से फिर आरंभ हो रहा है मुख्यमंत्री आरोग्य मेला। तो अब आंगनबाड़ी बहनों अपनी अपनी कमर कस लीजिए, फिर से मैदान में उतरकर आरोग्य मेलों मेलों में आपको लोगों को देखने के क्या क्या चीजों का सामना करना पड़ सकता है। दस जनवरी से हर रविवार फिर लगेगा मुख्यमंत्री आरोग्य मेला। इसमें कमजोर जो भी आयु वर्ग के लोग हैं उनको बेहतर चिकित्सा सुविधा मुहैया कराने के लिए मुख्यमंत्री आरोग्य मेले की एक बार शुरुआत होने जा रही है। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण बीते मार्च में इस साप्ताहिक मेले का आयोजन स्थगित कर दिया गया था। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जनवरी के दूसरे रविवार से जो है आरोग्य मेला फिर से शुरू करने का निर्देश दे दिया है। तो अभी आने वाला समय आप लोगों का दस जनवरी से आपका आरोग्य मेला स्टार्ट होने जा रहा है। आप लोगों के ऊपर एक और काम बढ़ गया। इसके आगे चलते और आपको बताते हैं, बदायूं से एक और लेटर निकला है बाल विकास परियोजना अधिकारी का उनतीस बारह दो हजार बीस को, उनतीस दिसंबर को अभी ये लेटर निकला है। इसमें कहा जा रहा है समस्त आंगनबाड़ी बहनों से, और ये देख लीजिएगा कैसे लिखा गया है। कहा गया कि प्रायः देखा जा रहा है कि जब भी परियोजना कार्यालय में बैठक हेतु आपको बुलाया जाता है तो सभी कार्यकर्तियां बैठक में उपस्थित नहीं होती हैं। मतलब आंगनबाड़ी बहनों की बात की जा रही है, उन्हीं की मीटिंग की कुछ ही जो है उपस्थित होती हैं। साथ ही आपको लोगों द्वारा माह अप्रैल दो हज़ार बीस से सितंबर दो हज़ार बीस तक की पोषाहार की पीडीएफ मांगी जा रही है। तो भैया कब से मांगी जा रही है? क्या आप लोगों ने ये किस जनपद की बात हो रही है? बदायूं जनपद की। तो क्या बदायूं जनपद की आंगनबाड़ी बहनों आप लोगों के वहां म्याऊ वगैरह जो शायद आपकी बाल विकास परियोजना है वहां से क्या आप लोगों ने इन जो है महीनों का पीडीएफ बनाकर के पोषाहार वितरण का नहीं दिया है? अगर दिया है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करके भेजना।
इसके अलावा आप सबको यह भी हम बता दें कि काफी जगह यह होता है पीडीएफ पहुंचा दी गई लेकिन अधिकारियों ने उनको ऊपर भेजा नहीं और बार बार उन्हीं पीडीएफ को वो मांगते रहते हैं। अब यहां पर देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि पीडीएफ नहीं भेजी है आप लोगों ने, जो कि जो बड़े खेद की बात है, जिससे प्रतीत होता है कि आप लोगों के द्वारा शासकीय कार्यों में रुचि नहीं ली जा रही है, आप लोगों द्वारा जानबूझ करके आदेशों की अवहेलना की जा रही है। ऐसी स्थिति में क्यों ना आपके मानदेय रोकने की अग्रिम कार्रवाई की जाए। हमेशा एक ही जो है धमकी आती है, मानदेय रोक देंगे, सेवा समाप्ति कर देंगे। तो भैया अपना देख लेना, जो भी बदायूं जनपद के म्याऊं वगैरह आपकी बाल विकास परियोजना है, वहां से आपके अधिकारी ने सीडीपीओ ने लेटर निकाला है। अब आप लोग सोचिए कि आप लोगों ने ये पीडीएफ कब दी है और कितनी बार दी है, इसे भी कमेंट बॉक्स में दे देना ताकि पूरे देश पूरी दुनिया देखे तो कम से कम कि यहां पर क्या चल रहा है। इसके आगे आपको बताना चाहेंगे, उर्मिला जोशी बहन है मध्य प्रदेश से, यूनियन की तरफ से एक और जानकारी आई है। काफी सारी फोटो है और साथ ही साथ एक छोटा सा वीडियो है। इसमें आपको बताते हैं उन्होंने कुछ लिख करके भी भेजा हुआ है। जैसे आप लोगों को बता दें, ये पहले तस्वीरें आप देख लीजिएगा। यहां पर ज्ञापन वगैरह सौंपा जा रहा है, आंगनबाड़ी बहनें अपनी मांगों को लेकर के ज्ञापन उन्होंने दिया हुआ है। अब ये देख लीजिएगा, काफी यहां पर फोटो मेरे पास आई हुई है, सेम फोटो है, आप जिनमें से एक आप ये देख सकते हो। इसके अलावा आपको दिखा दें कि ये भी फोटो आपको दिखाई दे रही होगी, सी टू यूनियन की तरफ से ये चीजें हैं। आगे ले चलते हैं, आपको बताना चाहेंगे इसमें कुछ चीजें हैं, अभी मध्य प्रदेश से जुड़ा हुआ एक छोटा सा वीडियो है वो भी दिखाएंगे, लेकिन बहन ने कुछ भी लिख करके नहीं भेजा है। अगर आप इसमें लिख करके भेज देती कि हाँ इन मुद्दों को लेकर के हमारी बहनें यहां पर धरना किए हैं और ज्ञापन दिया गया तो ज्यादा अच्छा रहता। फिलहाल आपने केवल ये आपने जो वीडियो भेजा उसमें भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है, साथ ही साथ जो आपकी फोटो है उनसे कुछ ज्यादा प्रतीत नहीं होता है, बस यही लगता है कि आपने अपनी समस्याओं को लेकर के मांग पत्र सौंपा है। इसके आगे चलते हैं, पूनम देवी बहन है, उनके द्वारा भी एक जानकारी भेजी गई है। ये रहा आपका जो है महिला एवं बाल विकास विभाग उत्तर प्रदेश वगैरह, वहां से एक कन्या सुमंगला योजना का फॉर्म आया है। बालिका का फोटो यहां पर लगता है, बालिका का आवेदक के साथ संयुक्त फोटो यहां पर लगता है। मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना का प्रारूप आपको दिखा रहे हैं, जो भी आंगनबाड़ी बहनों ने अभी तक नहीं देखा तो एक बार देख लीजिएगा। लाभार्थी अगर देख रहे हैं तो वो भी देख लें, वीडियो चाहो तो आप शेयर कर दो, शायद उन तक ये पहुंच जाए। इसमें आवेदक का नाम लिखा हुआ है, वो भरना होता है। आवेदक का बालिका के साथ संबंध क्या है उसको चुनना होता है। अगर मान लीजिए संबंध में माता पिता या अभिभावक में कोई है तो उसको भर दीजिए। बालिका का नाम भरना है, जन्म तिथि भरनी है, जन्म का स्थान भरना है, कहां पर जन्म हुआ है। बालिका की माता का नाम भरना है, साथ ही पिता का नाम भरना है, अभिभावक का नाम भरना है। क्या लाभार्थी का परिवार जो है उत्तर प्रदेश का निवासी है, अगर हां तो उसमें हां में भरिए, अगर नहीं तो नहीं में भरिए। इसके आगे स्थायी पता भी इसमें आपको भरना होता है, वो कहां के निवासी, उनका स्थायी पता, ग्राम वगैरह, पोस्ट वगैरह, ब्लॉक वगैरह, ऐसे करके सब यानी अपना भर देना। अभी आगे चलते हैं, पिन कोड वगैरह देख लीजिएगा, ये आया अपने वहां का जो भी आपका पिन कोड हो ब्लॉक का उसको भर देना। इसके आगे बताते हैं, ये देख लीजिएगा परिवार के बच्चों की संख्या दो या उससे कम है अगर तो उसमें भी आपको भरना है। परिवार में कुल कितनी वगैरह संतानें हैं उनका भी ब्यौरा आपको भरना होता है। साथ ही आपको बता दें निवासी प्रमाण यानी निवास वगैरह प्रमाण पत्र लगता है। जो भी निवासी होगा, जो भी हमारी मान लीजिए कन्या सुमंगला योजना के पात्र वगैरह बच्चे होंगे तो उनको ध्यान देना है कि आपको एक निवास प्रमाण पत्र लगेगा, राशन कार्ड लगेगा, आधार कार्ड, वोटर आईडी, इनमें से कुछ भी लगेगा, ये सब नहीं लगेगा, इनमें से कोई भी आईडी आप लगा सकती हैं। ड्राइविंग लाइसेंस भी लग सकती है, पासपोर्ट भी लग सकता है, जीवन बीमा पॉलिसी लग सकता है, गैस कनेक्शन बुक लग सकती है, विद्युत बिल वाला लग सकता है, जलकर रसीद भी लग सकती है और गृहकर रसीद भी लग सकती है, टेलीफोन का बिल लग सकता है या फिर आपका बैंक का पासबुक भी लग सकता है। कोई एक संलग्न करके अपलोड कर देनी है, अपलोड वगैरह करें, ऐसे करके आया है। इसके आगे यहां पर श्रेणियों में दिया है अनुसूचित जाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जनजाति और सामान्य वर्ग। इसके अलावा दोस्तों बता दें मोबाइल नंबर का भी एक कॉलम दिया हुआ है जिसमें चालू होना आवश्यक है, यह भी दे दिया गया। तो मोबाइल नंबर वो भरे जो आपका मोबाइल नंबर चालू हो। परिवार की कितनी बालिकाएं जो है योजना का लाभ ले रही हैं इसके बारे में भी ब्यौरा भरना है। आगे बता दें आपको लाभ लेने वाली कितनी बालिकाएं हैं, यानी जैविक और गोद ली गई हैं, यानी जो संतानें हैं वो अपनी मतलब अपनी यानी वो क्या बोली जाती है ना, खुद की संतानें हैं या फिर गोद लिए गए कोई हैं। साथ ही साथ बैंक खातों का विवरण आप देख लीजिएगा। खाता धारक का नाम भरना है, खाता संख्या भरना है, बैंक शाखा का पता भरना है। खाता धारक का बालिका से संबंध क्या है। देखिए बालिका का मान लीजिए अकाउंट नहीं खुला हुआ है, छोटी बच्ची है, उसका आप कन्या सुमंगला योजना में जो है आप चयन करवा रही हैं, तो आप उनके माता पिता का ही तो भरवाएंगी। तो खाता धारक का बालिका से जो संबंध है वो दर्शा देना है, बैंक का नाम भरना है, आईएफएससी कोड भी भरना है, ऐसे सब भर देना है। साथ ही आप देख लीजिएगा ज्वाइंट फोटो भी देनी है, आवेदक, आवेदिका और बालिका, यानी जो भी आवेदिका है वो और आवेदक वाले दोनों लोग मिलकर के अपना ज्वाइंट फोटो देंगे। सिंगल फोटो भी चाहिए, सिंगल फोटो भी बालिका की दी जाएगी। आधार कार्ड जो है माता पिता एवं बालिका का लगेगा, बैंक पासबुक आवेदक का लगेगा। शपथ वगैरह पत्र निर्धारित प्रारूप पर जो है वो देनी होती है, शपथ पत्र भी एक बनवाना पड़ेगा। श्रेणी एक में आवेदन करने हेतु बालिका का जन्म प्रमाण पत्र लगता है। श्रेणी दो में आवेदन करने हेतु बालिका का टीकाकरण और आपका एमसीपी कार्ड वगैरह भी लगता है। इसके अलावा श्रेणी तीन, चार, पांच में आवेदन करने हेतु विद्यालय और प्राचार्य द्वारा कक्षा एक, छह या नौ में प्रवेश का प्रमाण पत्र भी लगता है। साथ ही श्रेणी का जो है छह में आवेदन करने हेतु कक्षा बारह उत्तीर्ण करने का प्रमाण पत्र लगता है और अंक पत्र और स्नातक डिग्री या कम से कम दो वर्षीय डिप्लोमा कोर्स में प्रवेश शुल्क शुल्क जो है वो रसीद उसकी लगती है, परिचय पत्र वगैरह लगता है। आवेदक आवेदिका का हस्ताक्षर भी यहां पर कराया जाता है। देखिए इसमें कई चरणों में कन्या सुमंगला योजना में जो है पैसा पहुंचता है। मतलब ये नहीं कि एक बार फॉर्म भर दिया टोटल पैसा आपको एक बार में मिल गया एक ही झटके में, ऐसा नहीं होता है। अलग अलग तरीके से जो निर्देश दिए गए थे उनको ध्यान में रखते हुए आपको जो है स्टेप बाय स्टेप पैसे मिलते हैं। यदि आप मान लीजिए छोटे हैं तब मिलेगा, उसके बाद किसी अन्य कक्षा में प्रवेश करेंगे तब मिलेगा, ऐसे करके जो है आप ग्रेजुएशन में भी जाएंगे या आप इंटर करके कोई दूसरा कोई डिप्लोमा कोर्स करते हैं तब भी आपको मिलेगा। ऐसे करके चीजें थी पूर्व में भी बताई गई हैं। फिलहाल ये आपको प्रारूप हमने सोचा आज के इस वीडियो में आपको लगे हाथ दिखा दे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। फिलहाल अब आप लोगों को अगले दोपहर की खबरों में हम मिलने वाले हैं, तो इस वीडियो को आप लोग अधिक से अधिक शेयर करिए, लाइक करिए। धन्यवाद।